Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर्स में जितने भी क्वेश्चंस Physical Education के TGT, PGT, KVS, NVS, LT से पूछे गए हैं, टॉपिक वाइज मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यदि आपको TGT, PGT, KVS, NVS के सिलेबस वाइज आपको टॉपिक चाहिए तो मेरे चैनल के सभी वीडियोज आपके Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज हैं, आप सभी वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, आज की सीरीज की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि रेबीज या हाइड्रोफोबिया रोग होता है, तो इसका सही आंसर है वायरस से। रेबीज या हाइड्रोफोबिया किससे होता है? वायरस से होता है। दोस्तों रेबीज को अलर्क रोग या हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। यह एक विषाणु जनित यानी वायरस जनित रोग है। यह रेबीज वायरस द्वारा मुख्यतः पागल कुत्ते के काटने से फैलता है। इसके अतिरिक्त यह चमगादड़, लोमड़ी आदि संक्रमित स्तनधारियों के काटने से भी फैलता है। यह वायरस केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को संक्रमित करता है तथा उपयुक्त इलाज न होने पर रोगी की मृत्यु तक हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी बीमारी संक्रमित स्तनधारियों से व्यक्ति में स्थानांतरित होती है? संक्रमित स्तनधारियों से व्यक्ति में स्थानांतरित होती है, कौन सी बीमारी होती है? Rabies, chicken pox, malaria, AIDS. तो दोस्तों इसमें से एड्स तो एक लैंगिक बीमारी है, मलेरिया परजीवी से फैलता है, मादा एनाफिलिस मच्छर से, चिकन पॉक्स वेरिवेला वायरस से फैलता है, जबकि रेबीज जो होता है यह संक्रमित स्तनधारियों से व्यक्ति में स्थानांतरित स्थानांतरित होता है। जैसे कि जब पागल कुत्ते के काटने से जब रेबीज होता है तो वो कुत्ता जब पागल होता है तभी रेबीज होता है। सिंपल कुत्ता काटेगा जो संक्रमित नहीं है तो रेबीज नहीं होगा, तो संक्रमित होता है वह संक्रमित स्तनधारियों के काटने से व्यक्ति में स्थानांतरित होता है, उसे रेबीज कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एच वन एन वन कौन से रोगजनक का परिवर्तित रूप है? इसका सही ऑप्शन है influenza A. H one N one influenza A विषाणु का एक प्रकार है। यह स्वाइन फ्लू का कारक माना जाता है। प्रायः सुअरों से प्रत्यक्ष संबंध रखने वाले मनुष्य में इसका संक्रमण होने की संभावना रहती है। हेपेटाइटिस बी वायरस निम्न, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेपेटाइटिस बी वायरस निम्नलिखित में से किस रोग हेतु जिम्मेदार हैं? तो दोस्तों यह पीलिया रोग के लिए जिम्मेदार होता है और पीलिया जो है हेपेटाइटिस बी वायरस के कारण होने वाली एक संक्रामक बीमारी है जो किसके कारण होता है पीलिया? पीलिया में hepatitis A B C D ऐसे करके होता है। तो यह पीलिया वायरस द्वारा फैलता है और यह यकृत को प्रभावित करता है। यह वायरस यकृत के पीलिया रोग हेतु जिम्मेदार होता है। यकृत में सूजन, जलन, मिचली, उल्टी, शरीर में दर्द, बुखार एवं गहरे रंग का पेशाब इस बीमारी के प्रमुख लक्षण हैं। इस बीमारी से ग्रसित व्यक्ति का उपयुक्त इलाज न होने पर मृत्यु भी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेंगू ज्वर किसके द्वारा फैलता है? किसके द्वारा होता है डेंगू ज्वर? विषाणु यानी वायरस के द्वारा फैलता है। जैसे कि दोस्तों मैं पिछली वीडियो में ट्रिक बताई हूँ कि जीवाणु और विषाणु को फैलने से, जीवाणु के फैलने वाले रोग के लिए है जीएसटी पंडित का न्यू टीका है, एंड विषाणु यानी वायरस के लिए ए चाचा इन्हें डांटो मत, खरे गाल पे छापो, ठीक है, ये ट्रिक होता है। ये इस ट्रिक से आप जीवाणु और विषाणु के सभी रोगों को याद कर सकते हैं। तो डेंगू किसका है? विषाणु जनित या वायरस जनित जनित रोग है। यह रोग एजिट एडिज एजिप्टी नामक मच्छर के काटने से फैलता है। दोस्तों मलेरिया और डेंगू में आप अंतर जानिएगा कि जो डेंगू है वो एडीज एजिप्टी नामक मच्छर के काटने से फैलता है, जबकि मलेरिया मादा एनाफिलिस के काटने से फैलता है। डेंगू जीवाणु यानी विषाणु यानी वायरस से फैल जनित रोग है, जबकि मलेरिया प्रोटो प्रोटोजोआ या परजीवी जनित रोग है। ये ध्यान रखिएगा। डेंगू ज्वर को हड्डी तोड़ ज्वर भी कहा जाता है। इससे बचाव का टीका अभी तक उपलब्ध नहीं हो सका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित मच्छरों के प्रकारों में से कौन डेंगू फैलाता है बेटा? तो इसमें राइट आंसर है एडीज। कौन है? एडीज।
एडिज एडिज एजिप्टी मच्छर होता है, ठीक है, जब मलेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइफाइड नामक रोग किस जीवाणु से होता है? तो टाइफाइड नामक रोग साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु यानी बैक्टीरिया से फैलता है। इसका ऑप्शन नंबर सी होगा साल्मोनेला। टाइफाइड को आंत्र ज्वर और मोतीझरा, मियादी बुखार आदि बोला जाता है। यह घातक रोग है जो साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से होता है। यह बीमारी दूषित खाद्य एवं पेय पदार्थों से फैलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लेग नामक बीमारी होती है। तो प्लेग किससे होता है दोस्तों? प्लेग चूहे से फैलता है। प्लेग एक संक्रामक बीमारी है जो बैक्टीरिया से फैलता है। किस बैक्टीरिया से? जो प्लेग है वह एक जो यर्सिनिया पेस्टिस यानी पास्चुरेला पेस्टिस नामक जीवाणु के कारण फैलता है। ठीक, इसके जीवाणु का क्या नाम है? पास्चुरेला पेस्टिस नामक जीवाणु के कारण फैलता है। यह बीमारी चूहों पर पाए जाने वाले जेनेप्सिला केओफिस जेनेप्सिला केओपिस नामक पिस्सुओं के कारण फैलता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित रोगों में से कौन सा रुबियोला या मार्बिलाई के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है मिजल्स। मिजल्स क्या होता है दोस्तों? एक विषाणु जनित रोग है। मिजल्स क्या है? जिसे खसरा बोलते हैं आम बोलचाल की भाषा में खसरा, उसे इंग्लिश में मिजल्स बोला जाता है। यह विषाणु यानी वायरस जनित रोग है। यह रूबियोला या मार्बिलाई के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया द्वारा उत्पन्न होता है? तो कौन सा रोग होता है इसमें दोस्तों? तो इसमें हम लोग छाड़ते हैं कि मिजल्स जो है वो खसरा जो है आपका होता है विषाणु यानी वायरस द्वारा, छोटी चेचक भी होता है विषाणु यानी वायरस द्वारा, ठीक। और पीलिया भी आपका होता है विषाणु यानी वायरस द्वारा। और यहाँ पे बचता है निमोनिया, तो इसका ट्रिक होता है जीएसटी पंडित का न्यू टीका है, न्यू से निमोनिया। यहाँ पे निमोनिया आपका बैक्टीरिया द्वारा उत्पन्न बीमारी है। निमोनिया रोग का प्रमुख कारण डिप्लोकोकस निमोनी या इस स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी नामक जीवाणु है।
इस रोग के सामान्य लक्षणों में खांसी, सीने में दर्द, बुखार, सांस लेने में कठिनाई आदि शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डीपीटी का टीका बच्चों को किन किन बीमारियों से बचाने के लिए लगाया जाता है? डीपीटी, डी से डिप्थीरिया, पी से पर्टुसिस, टी से tetanus. Option number D correct answer, D से डिप्थीरिया, ठीक, पी से पर्टुसिस यानी काली खांसी, टी से टिटनेस। तो डीपीटी आप उसके प्रथम अक्षर से याद कर लीजिए, याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिप्थीरिया मुख्य रूप से होता है किसको होता है दोस्तों? छोटे बच्चों को ज्यादातर डिप्थीरिया होता है। यह कॉरिन बैक्टीरियम डिप्थीराई जीवाणु से होता है। यह गले और नाक का एक गंभीर संक्रमण है जो इस रोग से छोटे बच्चे सर्वाधिक संक्रमित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था और 1928 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसकी खोज की थी पेनिसिलिन की, और इसकी खोज के लिए इन्हें 1945 में नोबेल प्राइज भी दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है? तो दूध का खट्टा होना दोस्तों किसके द्वारा होता है? तो जीवाणु यानी बैक्टीरिया के द्वारा होता है दूध का खट्टा होना। जैसे दूध के खट्टा होने का कारण उसमें उपस्थित लैक्टोबैसिलस जीवाणु है। कौन सा दोस्तों, कौन सा जीवाणु के कारण दूध खट्टा होता है? होने का कारण है लैक्टोबैसिलस जीवाणु। ये दूध शर्करा को लैक्टिक अम्ल में बदल देता है, जिसके कारण दूध खट्टा हो जाता है। दूध से दही, छाछ तथा पनीर निर्माण का कार्य लैक्टोबैसिलस जीवाणु के द्वारा किया जाता है। दूध से दही, छाछ तथा पनीर निर्माण का कार्य लैक्टोबैसिलस जीवाणु के द्वारा किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब शरीर बैक्टीरिया का आक्रमण झेल रहा होता है तो निम्नलिखित में से किसके बढ़ जाने की संभावना होती है दोस्तों? जब हमारा शरीर बैक्टीरिया का आक्रमण झेल रहा होता है तो किसके बढ़ जाने की संभावना होती है? तो ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट के बढ़ जाने की संभावना होती है। सफेद रक्त कोशिकाओं को ल्यूकोसाइट कहते हैं। ये संक्रमण से तथा शरीर में घुसने वाले अन्य हानिकारक तत्वों से लड़ती हैं। जब शरीर बैक्टीरिया का आक्रमण झेल रहा होता है तो इसके बढ़ जाने की संभावना होती है।
निम्न नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या मनुष्यों में एक गैर संक्रामक रोग है? तो हेपेटाइटिस, इन्फ्लुएंजा, तपेदिक, कैंसर। तो हेपेटाइटिस, इन्फ्लुएंजा, तपेदिक, क्षय रोग, ये सभी संक्रामक रोग है, जबकि कैंसर गैर संक्रामक रोग है। ऑप्शन नंबर डी कैंसर सही आंसर। दोस्तों संक्रामक रोग क्या होता है? जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, एक पशु से दूसरे पशु तक प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से फैलते हैं, चाहे वो वातावरण जैसे कि हवा, धूल, मिट्टी, पानी, भोजन आदि के कारण फैलते हैं, संक्रामक रोग होते हैं। जैसे जीवाणु, विषाणु, कवक, प्रोटोजोआ, इस सबसे भी फैलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त कैंसर किसके रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों आप सबको पता होगा रक्त कैंसर ल्यूकीमिया, रक्त कैंसर को क्या बोलते हैं? ल्यूकीमिया कहते हैं। रक्त कैंसर ल्यूकीमिया के रूप में जाना जाता है। एंड हीमोफीलिया, ठीक है, ल्यूकीमिया के रूप में जाना जाता है रक्त कैंसर को। और हीमोफीलिया एक ऐसा विकार है जिसमें सामान्य ढंग से रक्त का थक्का नहीं जम पाता है, ठीक है। यह एक अनुवांशिक रोग है। हीमोफीलिया ऐसा विकार है जब हमारा अंग कट जाता है तो थक्का नहीं बनता है। यह एक अनुवांशिक रोग है। लाल रुधिराणुओं का नष्ट होना हिमोलिसिस कहलाता है, जबकि रक्त वाहिनियों में थक्का जमना थ्रोम्बोसिस कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग मनुष्य में वायरस द्वारा उत्पन्न होता है? हैजा, तपेदिक, कुष्ठ रोग, लघु मसूरिका यानी चिकन पॉक्स। तो दोस्तों हैजा यानी कॉलरा, तपेदिक यानी क्षय रोग, कुष्ठ रोग यानी कोढ़, ये आपका बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग है, जबकि आपका चिकन पॉक्स लघु मसूरिका ये वायरस जनित रोग है। Option number D correct answer. जो चिकन पॉक्स होता है वेरिसेला नामक जीवाणु विषाणु यानी वायरस से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इबोला नामक बीमारी किसके कारण होता है? इसका सही आंसर है विषाणु यानी वायरस द्वारा। इबोला एक विषाणु जनित रोग है। इसकी खोज सर्वप्रथम 1976 में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में इबोला नदी के पास हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खाने के अस्वास्थ्यकर तरीकों से नहीं होता, क्या नहीं होता? एनीमिया, दंतीय क्षरण, मोटापा, एड्स। तो दोस्तों अस्वास्थ्यकर तरीके से खाने से आपका एनीमिया हो जाता है, अरक्तता, दंतीय क्षरण, मोटापा, ये सब हो जाते हैं, जबकि एड्स जो है एक लैंगिक बीमारी है जो इस तरह से नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हेपेटाइटिस बी वायरस शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो यकृत को। दोस्तों चाहे hepatitis A B C D E कुछ भी पूछे, यकृत को ही प्रभावित करेगा। पीलिया रोग किसके प्रभावित करता है? तो यकृत को, ठीक। तो पीलिया को हेपेटाइटिस भी बोलते हैं, जॉन्डिस भी बोलते हैं, तो कंफ्यूज ना होइएगा। हेपेटाइटिस बी तीव्र संक्रामक रोग है जो हेपेटाइटिस बी वायरस से फैलता है तथा मुख्य रूप से यकृत को प्रभावित करता है। यह डीएनए वायरस है तथा विषाक्तता का मुख्य स्रोत मनुष्य ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको आपको सही मिलान करना है। एक तरफ है मलेरिया, टीबी, खसरा, मधुमेह, दूसरी तरफ है परजीवी, अग्नाशय, बैक्टीरिया, वायरस। तो दोस्तों मलेरिया जो होता है, आप जो आपको सबसे पहले आता होगा उसको मिलाइएगा। जैसे कि मलेरिया जो होता है किससे फैलता है दोस्तों? परजीवी से। मलेरिया किससे फैलता है? परजीवी यानी प्रोटोजोआ से फैलता है। तो ए का वन ही हो जाएगा, ठीक है, ए का वन ही हो जाएगा। और जो टीबी होता है किससे फैलता है दोस्तों? टीबी, तो टीबी जो है वो बैक्टीरिया से फैलता है, तो बी का थ्री हो जाएगा, ठीक है, ए का वन बी का थ्री, ठीक है, ए का वन बी का थ्री। एंड खसरा जो मीजल्स होता है वो किससे फैलता है दोस्तों? वायरस द्वारा, तो सी का फोर हो जाएगा। एंड मधुमेह होता है इंसुलिन की कमी हो जाने के कारण अग्नाशय से उत्पन्न होता है, तो इसका अग्नाशय सही हो जाएगा, ठीक है। तो option number A correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हेपेटाइटिस बीमारी का वायरस सीधे संपर्क से उत्पन्न होता है? तो ए ऑप्शन सही आंसर है, यानी हेपेटाइटिस ए जो होता है सीधे संपर्क संपर्क से उत्पन्न होता है, ठीक है। हेपेटाइटिस ए बीमारी का जो वायरस होता है सीधे संपर्क से उत्पन्न होता है। हेपेटाइटिस ए विषाणु जनित रोग है जो मुख्यतः यकृत को प्रभावित करता है। इसका वायरस दूषित भोजन, पानी के अंतःग्रहण या संक्रमित व्यक्ति के साथ सीधे संपर्क के माध्यम से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है कब बेटा? 28 फरवरी को। भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। इसका मूल उद्देश्य विद्यार्थियों को विज्ञान के प्रति आकर्षित व प्रेरित करना तथा जनसाधारण को विज्ञान एवं वैज्ञानिक उपलब्धियों के प्रति सजग बनाना है। 28 फरवरी 1928 को सर सी वी रमन ने अपनी खोज रमन प्रभाव की घोषणा की थी। इसी खोज के लिए इन्हें वर्ष 1930 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर एक रोग है।
जिसमें एक असामान्य शरीर कोशिका क्या होता है, बढ़ता है और शरीर के अन्य भागों में फैलता है। दोस्तों कैंसर कहते किसे हैं? हमारे शरीर में ही कोशिकाओं का असामान्य रूप से विभाजन होने लगता है, उसी को कैंसर बोलते हैं। और वह हमारे शरीर के एक जगह असामान्य रूप से विभाजित हुआ तो अन्य भागों में भी फैलता है। ठीक है, तो बहुत ही खतरनाक बीमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण बोलचाल में सामान्यतः स्वास्थ्य को किस रूप में समझा जाता है? बहुत ही सोच समझ के आंसर दीजिएगा, बस समझने का फेर है कि साधारण बोलचाल की भाषा में बोला है। साधारण बोलचाल की भाषा में स्वास्थ्य को किस रूप में जाना जाता है दोस्तों? आम बोलचाल में आप लोग क्या कहते हैं कि हाँ ये इसमें कोई रोग नहीं है तो ये स्वस्थ है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, रोग और विकृति से मुक्ति। जबकि जो एक जानकार व्यक्ति है, एक स्पेशलिस्ट व्यक्ति कहता है कि शारीरिक और मानसिक रूप से वो स्वस्थ होना चाहिए। ठीक है, तो साधारण बोलचाल में होता है रोग और विकृति से मुक्ति। दोस्तों साधारण बोलचाल में सामान्यतः स्वास्थ्य रोग, स्वास्थ्य को रोग और विकृति से मुक्ति समझा जाता है, किंतु डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार स्वास्थ्य शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक रूप से खुशहाली की अवस्था है, न कि केवल रोग एवं विकृति से मुक्ति। तो इस परिभाषा को जरूर याद रख लीजिए लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू एच ओ की यह परिभाषा स्वास्थ्य की, कि स्वास्थ्य शारीरिक, मानसिक, सामाजिक रूप से खुशहाली की अवस्था है, न कि केवल रोग एवं विकृति से मुक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः स्वास्थ्य को समझा जाता है, सामान्यतः सामान्य ढंग से क्या समझा जाता है दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, शारीरिक विकार एवं रोग से मुक्ति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह रोग संक्रमण जिसमें पारंपरिक फाइव एफ सहित क्रियाविधि के प्रकार का अनुसरण करता है कहलाता है, तो यह अप्रत्यक्ष संक्रमण कहलाता है। दोस्तों फाइव एफ का मतलब क्या है यहाँ पे? वह रोग संक्रमण जिसमें फाइव एफ के अंतर्गत फाइव एफ के अंतर्गत आता है मक्खियां, अंगुलियां यानी फिंगर्स, संक्रमित पदार्थ और खाद्य पदार्थ एंड तरल या द्रव पदार्थ, ये आते हैं पांचों चीज। कौन कौन से पांच चीज? मक्खियां, अंगुलियां, संक्रमित पदार्थ, खाद्य पदार्थ, तरल या द्रव पदार्थ। ठीक है, ये पांच चीजें आते हैं फाइव एफ में। इन सभी की क्रियाविधि द्वारा अनुसरण अप्रत्यक्ष संक्रमण इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटर कार एग्जॉस्ट एवं सिगरेट पीने के फलस्वरूप निकलने वाले जहरीले कारक हाइड्रोकार्बन निम्नलिखित में से किसके लिए उत्तरदायी होते हैं? दोस्तों जो हम मोटर कार चलाते हैं, सिगरेट पीते हैं, उसके फलस्वरूप जो भी जहरीले पदार्थ हाइड्रोकार्बन निम्नलिखित निकलता है वो किसके लिए उत्तरदायी होते हैं बेटा? तो यह फुफ्फुस कैंसर यानी फेफड़े का कैंसर हो जाता है, इससे ध्यान रखिएगा।
मोटर कारों से निकले हुए धुओं और सिगरेट के फलस्वरूप जो भी जहरीले पदार्थ हाइड्रोकार्बन निकलता है, उससे फुफ्फुस कैंसर यानी फेफड़े का कैंसर हो जाता है। और फेफड़े का मुख्य कार्य होता है सांस और रक्त के बीच गैसों का आदान प्रदान, ठीक है। तो दोस्तों ये बहुत ही खतरनाक होता है आपका मोटर कार से निकलने वाला धुआं और सिगरेट का धुआं, जिससे कौन सा जहरीला पदार्थ निकलता है, हाइड्रोकार्बन। ये भी आपको ध्यान रखना जरूरी है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। एंड रोग विज्ञान एंड संक्रामक रोग से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में, उसका सेशन समाप्त होता है। नेक्स्ट सेशन आपका 22, अ, सेशन चलेगा आपका खेल चिकित्सा पर। दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आते होंगे। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे न-, नया मोटिवेशन मिल सके, आपके लिए वीडियो नया नया लाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।